Om Shanti. दो जुलाई। बाबा ने हमें इस संपूर्ण विश्व ड्रामा का ज्ञान दिया है। जितना जितना उसकी गुह्यता को हम जानते जाएंगे, हमारी स्थिति अचल अडोल होती जाएगी। इसी के साथ इस संपूर्ण कल्प वृक्ष की भी जानकारी दी है और एक विशेष बात कही है, तुम्हें मनुष्य देवता बनना है। देवताओं के चित्रों में भी उनका एक गुण स्पष्ट दिखाई देता है और वह है मुस्कुराहट। चेहरा एकदम रमणीक, हर्षित, कोई उदासी नहीं। बाबा भी कह रहे तुम्हें सदा प्रसन्न रहना है, उदास कभी नहीं होना है। जैसे बाबा कभी किसी पर गुस्सा नहीं करता, तुम्हें भी किसी पर क्रोध नहीं करना है। तो ये सृष्टि कल्प वृक्ष के समान है। बाबा कह रहे हैं ये उल्टा कल्प वृक्ष है। मैं इसका बीज हूं ऊपर, मैं सत्य हूं, चैतन्य हूं, आनंद का सागर, ज्ञान का सागर हूं। लोग ये नहीं जानते कि सृष्टि पर पहले पहले कौन सा धर्म था। देखिए, इसकी यादगार में बाबा बड़ के पेड़ की याद दिलाया करते हैं, जो कलकत्ता में है, बनियन ट्री इंग्लिश में कहते हैं। उसकी बहुत सारी शाखाएं जमीन में आ गई हैं और वही जैसे जड़ बन गई हैं। उसको दाढ़ी कहते हैं लोग। लेकिन बीज कहाँ है उसका? मेन जो थुर था, तना था, वो कहाँ था ये किसी को पता नहीं चल रहा। काफी अच्छा विस्तार उसका हो गया है। तो उससे बाबा उदाहरण देते हैं कि सतयुग में, त्रेता में आदि सनातन देवी देवता धर्म था, पवित्रता, सुख, शांति थी, तुम अपार सुखों में रहते थे। धीरे धीरे कलाएं कम हुई और कैसे अलग अलग धर्म आए द्वापर युग से। तो ये कल्पवृक्ष पूर्ण होता गया, बढ़ता गया और अब ये पूरा जड़ जड़ीभूत यानी विकृत तमो प्रधान हो गया है। तो अब ये गिरने वाला है और मैं आकर पुनः नए वृक्ष की कलम लगा रहा हूं। तो हम इस बात को अपने चिंतन में लाया करें, हम सर्वश्रेष्ठ धर्म के वासी हैं, मानने वाले हैं, अनुयायी हैं। आदि सनातन देवी देवता धर्म पांच हजार वर्ष पहले था। उन वृक्षों की आयु तो लोग निकाल भी लेते हैं, लेकिन इस कल्प वृक्ष की आयु का किसी को पता नहीं है। ये पांच हजार वर्ष की आयु वाला है। बीज है भगवान स्वयं।
तो हमें ड्रामा के ज्ञान पर अपनी स्थिति को अचल अडोल बनाना है और पुनः आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना के लिए पवित्रता से अपना श्रृंगार करना है। ड्रामा की बहुत सारी बातें हम अपनी बुद्धि में रखें, उससे हमारी स्थिति अचल अडोल होती जाएगी। हम नथिंग न्यू की स्थिति में आते जाएंगे, जो कुछ हो रहा है उसको स्वीकार करते जाएंगे। हमने किया है, हम उसका फल पा रहे हैं। बाबा एक और रहस्य बता रहे हैं कि आत्मा भी गर्भ में पांच छह मास में प्रवेश करती है, लगभग पांच साढ़े पांच, कोई कोई छह में। तो भक्त लोग भगवान के बारे में एक चीज कहते हैं, ये भी बात आज की इम्पोर्टेंट है कि भगवान हजार सूर्यों से भी अधिक तेजों में है। तो एक बात तो ये कि फिर सर्वव्यापी कैसे होगा, सब जगह कैसा होगा इतना तेजों में भगवान? फिर उसके साक्षात्कार की इच्छा रखते हैं। अब इतना तेजों में अगर सामने आ जाए तो भक्त उसको देख भी नहीं पाएंगे, बहुत अधिक तेज हो। तो बाबा कहते हैं नहीं, मैं तो तुम्हारे जैसा ही बिंदु स्वरूप हूँ, लेकिन उसमें तेज भी बहुत है और वो जब हम सबके सामने आता है तो अपने तेज को समेट कर ही आता है। ये बात बाबा कह चुके थे। तो हमें बाबा के साक्षात्कार की इच्छा नहीं, लेकिन उससे बुद्धि योग लगाने की इच्छा रखनी है ताकि उसका संपूर्ण तेज हमारे में भी आ सके और हम देवताओं जैसे हर्षित मुख हो सकें। अब बाबा ने कहा कि तुम्हें उदास नहीं होना है, तुम्हें सदा हर्षित मुख रहना है, कभी क्रोध नहीं करना है, किसी को दुख नहीं देना। ये बातें बाबा हमें रोज रोज समझाते हैं। विशेष रूप से किसी को दुख नहीं देना है, क्योंकि यदि हम किसी को दुख देंगे तो वो व्यक्ति भी उदास होगा और उसका फल हमें भी उदासी के रूप में कहीं ना कहीं प्राप्त होगा। हमें ज्ञान का चिंतन करके पवित्रता के बल से बहुत प्रसन्न रहना है। जैसे जैसे हमारी स्थिति आगे बढ़ती जाएगी, हमारे चेहरों पर तेज झलकने लगेगा, हमारे चेहरों पर हर्षित मुखता आने लगेगी और छोटी छोटी बात हमारी खुशी को हमसे छीनेगी नहीं। ये बात विशेष अटेंशन देने की है कि रोज होने वाली छोटी छोटी बातें हमसे हमारी खुशी को छीने नहीं। खुशी पर हमारा अपना अधिकार, कौन हमें पढ़ाने आ गया है, किससे हमारा मिलन हुआ है, इस अंतिम जन्म में हमें क्या क्या प्राप्त हो गया है, उस सब का चिंतन करेंगे तो बातें छोटी हो जाएंगी और हम सदा आनंदित रह सकेंगे। कोई भी माया का वार, कोई भी हार, कोई भी हानि, सर्दी गर्मी, अपमान, निंदा हमें उदास नहीं कर पाएगी। तो आज हमें सारा दिन बहुत अच्छे चिंतन में रहना है। ये हमारा चिंतन हो कि मुझे खुश रहना है, उदासी से मेरा कोई नाता नहीं। वरदान बहुत ही प्रेरक है कि हमें अपने संकल्प, बोल और कर्म को व्यर्थ से समर्थ में चेंज करना है। याद रखेंगे आज का महावाक्य, जो व्यर्थ है वो तो पत्थर हैं, उनकी कोई वैल्यू नहीं। समर्थ ही रत्न है जो बहुत मूल्यवान है। याद रखना है, हम नॉलेजफुल हैं, हमारे पास रूलिंग पावर और कंट्रोलिंग पावर है, इसलिए हम व्यर्थ को फट से समर्थ में बदल सकते हैं। ये प्रैक्टिस हमें चालू रखनी है। व्यर्थ तो आता है, कुछ देख कर भी आता है, कुछ बुरा देख कर आता है, कुछ बुरा सुन कर आता है, लेकिन हमें उसकी अवेयरनेस हो, हमें पता चले कि हम व्यर्थ में बह गए हैं और व्यर्थ को जल्दी जल्दी समर्थ में बदलते चलें तो व्यर्थ पत्थर समाप्त हो जाएंगे और हमारा जीवन हीरे रत्नों से भरपूर हो जाएगा। और जब हम समर्थ में रहेंगे तो उसका सुंदर चिंतन भी हमारे अंदर चलता रहेगा। निर्मोही बनने की बहुत सुंदर विधि, सभी को इसको अभ्यास करना। मैं आत्मा इस देह रूपी मकान में विराजमान हूँ, यहाँ मोह समाप्त हो जाएगा। तो आज सारा दिन हर घंटे में एक बार इस गुड फीलिंग में आएंगे, ये देह मेरा मकान है और मैं चमकती हुई मणि, बहुत तेजस्वी आत्मा यहाँ विराजमान हूँ, मैं इस देह रूपी मकान की मालिक हूँ। Om Shanti.
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube dot com slash T V Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.